हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। शाम के बजे हैं पाँच और आज मैं अपनी मुर्गियों को ऊपर बंद करने के लिए आई थी। तो पहले मैंने सोचा कि आज मैंने सारा दिन से इनके अंडे नहीं उठाए हैं, सिर्फ सुबह दो अंडे लेके गई थी यहाँ से। सुबह के टाइम दो अंडे मिले थे और फिर मैंने यहाँ से कोई भी अंडा नहीं लिया है क्योंकि आज फ्राइडे था तो बिजी थी मैं। तो अब मैं शाम में आई हूँ तो मैं देख रही हूँ कि कुछ इन्होंने अंडे दिए हैं कि नहीं दिए, तो यही चेक करने आई थी। और एक सर का कमेंट्स भी आया था कि आप शाम के वक्त अपनी मुर्गियों को बंद करते समय आप अंडे उठा के दिखाइएगा क्रेटों में से। तो मैंने सोचा चलिए देखते हैं कितने अंडे हो सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा इन्हें खाना डाला कि थोड़ा सा खा लें, पानी वानी पी लें, फिर मैं बाद में इन्हें बंद कर दूँगी। और शाम को मैं वीडियो इसलिए भी नहीं शूट करती दोस्तों क्योंकि शाम के टाइम ये छत बहुत गंदी कर देते हैं। फिर आप कमेंट्स में कहोगे कितना गंदा हो रखा है, कितना गंदा हो रखा है। देखिए सुबह बिल्कुल साफ़ सुथरी छत में इन्हें खोलती हूँ मैं, शाम के टाइम मैं जब बंद करती हूँ तो फिर साफ़ करके छत जब मैं जाऊँगी ऊपर नीचे, तो इसलिए तो बीच के टाइम में छत बहुत गंदी कर देती हैं। फिर इसीलिए मैं शाम में नहीं बनाती, कभी कभी बना लेती हूँ शाम में भी, लेकिन ज़्यादातर मैं सुबह ही वीडियो बनाती हूँ। देखिए चलिए देखते हैं कितने कितने इन्होंने अंडे कर दिए होंगे, ढूंढते हैं। ये दुबका दुबका के अंडे देती हैं ये, कि पता ही ना चले कि कहाँ कहाँ ये अंडे देती हैं। तो काफ़ी समय से है मेरे साथ कि मुझे देखिए एक ये रहा, तो मैं अब इनकी शैतानियों को समझ जाती हूँ कि ये दुबकाने में माहिर होती हैं। एक बार तो मैं कह रही थी कि ये अंडे ही नहीं दे रही हैं, अंडे ही नहीं दे रही हैं, तो क्रेट के नीचे थे अंडे, और तो कितने सारे अंडे क्रेट के नीचे दुबके मिले मुझे। अब इनमें तो मैंने निकाल लिए हैं सारे, देखते हैं है क्या यहाँ कुछ, लगता तो नहीं है, लेकिन चलो कोई नहीं, चेक करके देखते हैं। कभी कभी शैतानियाँ करती हैं ये। वहाँ बैठी होगी मुर्गी, देखिए खाली सी जगह लग रही है, हाथ डाल के देखती हूँ, देखा है था। <laughs> और मैं छोड़ के जा रही थी इसे कि नहीं दिया होगा इन्होंने अंडा। देखिए यहाँ भी लग रहा है कि होगा क्या यहाँ पे कोई अंडा, देखते हैं, हाथ डाल के देखना पड़ेगा उसके अंदर कि ये है कि नहीं है अंडा। दुबका देती हैं अपने अंडे देते समय। हाँ इधर से भी निकला है, देखिए मैं कह रही थी ना ढूंढना पड़ता है, ये दुबका दुबका के देती है अंडे। अब ये इतने सारे हो गए, और कहीं है क्या, देखते हैं हाथ उसके अंदर डाल डाल के चेक करना पड़ेगा, जब भी पता चलेगा इन्होंने अंडे दिए हैं कि नहीं दिए हैं।
शायद अब नहीं है। या फिर एक बार वो ट्राई बाद में कर लूँगी, देख लूँगी। इस वाली क्रेट को चेक नहीं किया मैंने। नहीं है। इतने ही हैं। दो अंडे मैं सुबह ले गई थी और बाकी ये हैं कितने? तीन और तीन छः सात, आठ अंडे अब हैं और दो सुबह में दस हो गए। दस? कितने हैं? मैं दोबारा से देखूँगी। <laughs> कंफ्यूज हो रखी हूँ। गिनते हैं। तीन और तीन छः दस नहीं हैं, ज़्यादा ही होंगे। एक छोटू सा तो है ये। तीन और तीन छः सात, आठ। आठ नौ अंडे हैं ये। आठ या नौ हैं। निकाल के गिनूँगी नीचे जाके। अब पता नहीं कितने हैं। और दो सुबह ले गई थी। अच्छा तीन और तीन छः सात, आठ हैं ये, आठ। आठ हैं ये और दो सुबह दस हो गए। कभी कभी ग्यारह, बारह, तेरह भी मिल जाते हैं। बहुत सी मुर्गियाँ रोज़ अंडे देती हैं और बहुत सी रोज़ नहीं देती हैं। एक दिन के गैप पे देती है। लेकिन ये सबसे छोटा अंडा है, ये जो है ना टेढ़ी चोच, उसका अंडा है। वो नई नई अंडे देने शुरू किया है उसने तो उसका अंडा बहुत छोटा है। देखिए कितना गंदा कर रखा है ना, इसीलिए मैं शाम में वीडियो शूट नहीं करती। फिर आप ये कहोगे कमेंट्स करके, छत साफ़ कीजिए, छत साफ़ कीजिए। पक्की छत है ना तो इसमें ये जो थोड़ा सा बहुत भी पोटी वगैरह करती है तो दिखता है, और कच्ची ज़मीन होती तो उसमें नहीं दिखता है ना। तो इसलिए सुबह के टाइम ही मैं वीडियो शूट करके डाल देती हूँ। लेकिन देखिए कितना गंदा कर रखा है है ना। अब ये तो भाई जानवर है, ये तो करेंगे ही, देखिए कितना गंदा कर रखा है। वो भी मैंने भी थोड़ी थोड़ी झाड़ू लगाई है, तब मैंने वीडियो बनाई है। पता नहीं कड़कनाथ का हस्बैंड वहाँ क्यों खड़ा है, कड़कनाथ का मुर्गा। बहुत कमज़ोर सा होता जा रहा है, पता नहीं उसे हो क्या गया है। पता नहीं कोई परेशानी है शायद इसे। रेलिंग पे ये नहीं, ये तो दूसरे वाला है। और कड़कनाथ का, कड़कनाथ मुर्गा उधर खड़ा है रेलिंग के पास। देखते देखिए कैसे खड़ा है, टांग पे खड़ा है, ऐसा क्या हुआ है? पता नहीं क्या हुआ, देखती हूँ अभी। मुझे लग रहा है इसके पैर में वो फंगस वाली बीमारी हो गई है। दोस्तों अगर फंगस हो जाए मुर्गी के पैरों में तो कैसे सही करें उसे? उसके शायद पैर में वो सूज सी रहा है, उसकी टांग सूज रही है। देखिए वहाँ पे जो खड़ा है। तो प्लीज़ बताइएगा कुछ घरेलू उपचार या कैसे सही है। अब ये मत कहिएगा कि गंदगी में इसकी वजह से और क्या गंदा नहीं है कहीं भी, साफ़ सुथरा करके रहो तो रोज़ पोटी सोटी तो ये करती ही रहती हैं। देखते देखिए पहले अपने आप से कमज़ोर होता जा रहा है। भाग गया। देखिए लंगड़ा के चल रहा है ना, तो इसके इस, इस वाली टांग में कुछ हुआ है। फिर खड़े कर ली इसने एक टांग अपनी, पता नहीं कैसे सही क्या करना चाहिए। बताइएगा मुझे कुछ क्या करना है, इसका इलाज कैसे इलाज मैं कर सकती हूँ। और क्योंकि पहले भी बहुत सारी मुर्गियों को फंगस वाली बीमारी हुई थी तो ठीक हो गई थी, अभी भी एक आध में है, लेकिन मतलब वो परेशान नहीं है, चल फिर रही हैं। और देखिए इसकी भी, इसका देखिए ये जब ये कितना सूजा है ना, इसकी उंगलियों में देखिए कितना सूखा सा पैर और ये वाला कितना मोटा सा है। तो अगर आपको इसका कोई उपचार उपाय पता हो दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे बताइएगा ज़रूर। मैं भी आपको दुखी करती रहती हूँ, बताइएगा बताइएगा। अच्छा ठीक है, अगर आपकी इच्छा हो तो बताइएगा, नहीं इच्छा होगी तो कोई बात नहीं, हम खुद ही ढूंढ लेंगे इसका इलाज, है ना दोस्तों।
लेकिन एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। <laughs> तो अब हमारे शाम में अंडे हुए हैं आठ और सुबह ले गई थी मैं दो नीचे तो हो गए दस। तो इस तरीके से दस अंडे हो गए और कभी कभी बारह। मैं झूठ नहीं बोल रही, मैं सच बोलती हूँ, रोज़ दस दस या बारह अंडे मुझे मिल जाते हैं। कभी दस, कभी बारह, कभी कभी उससे भी ज़्यादा कि कभी कभी इनमें से मुर्गियाँ कुछ देती हैं, कुछ अंडे नहीं देती हैं। ये है, देखिए, मैं इसलिए आपको दिखा रही थी कि आपको यकीन नहीं आ रहा हो, है ना? तो इसमें से कुछ अंडे हम घर में खाते हैं, बाकी सब सेल कर देते हैं। यही महीना है जिसमें अच्छे रेट मिल जाएँगे, उसके बाद तो गर्मियाँ शुरू हो जाएँगी और फिर इतने अच्छे अंडों के प्राइस नहीं रहेंगे। थोड़ी देर बाद मैंने बंद कर दूँगी जब ये खाना खा लेंगी। खाना खा के और पानी पी लें, क्योंकि खाना खाने के डायरेक्ट बाद बंद कर दूँ, पानी ना पिया तो फिर समस्या बन जाएगी। अब थोड़ी सी गर्मी होने लगी है तो आधे घंटे बाद कम से कम इन्हें मैं बंद करूँगी। देखिए मैं नीचे आ गई हूँ अंडों को लेके तो चार, आठ अंडे हैं, मैं वही तो कह रही थी, आठ अंडे हैं और एक बहुत छोटा है इसमें, और आठ अंडे हैं और दो सुबह दस दस अंडे हो गए। और शाम एक आध घंटे बाद शायद एक आध और भी मिल जाए, क्योंकि अभी जब मैं और बंद करने जाऊँगी दोबारा से, अभी खाना खा रही थी, नहीं बंद किया है, तब एक आध और मिल। देखिए दोस्तों, अब मैं इन सबको बंद कर रही हूँ और बंद करने के बाद हम करेंगे छत की सफाई, जो रोज़ मुझे करनी होती है और बड़ी मेहनत लगती है, इन्हें पालना आसान नहीं है, बहुत मेहनत का काम है। अब देखिए सारी छत गीली कर दी मैंने, अब इसे धोना है सबको। रोज़ यही मेरी ड्यूटी है, सुबह सुबह को खोलती हूँ साफ़ छत पर मुर्गियों को और शाम में छत साफ़ अच्छे से करके फिर छोड़ देती हूँ, सारी रात सूख जाती है छत, और फिर सुबह को फिर खोल देती हूँ। तो अपने आसपास का भी ध्यान रखना पड़ता है ना, कोई कह ही नहीं सकता हमारे यहाँ मुर्गियाँ हैं, क्योंकि हम सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। भाई किस किसी चीज़ को पालो तो भाई मेहनत लगती है बहुत ज़्यादा, मुझे तो बहुत मेहनत लगती है। अगर कच्ची ज़मीन होती तो वो इतनी समस्या नहीं होती, लेकिन क्योंकि कच्चा नहीं है पक्का है तो रोज़ साफ़ करना पड़ता है, वरना गंदा लगता है। अब देखिए सब कितनी मेहनत करनी पड़ती है धोने में। और आप कहते हैं कि भाई मेरे लिए तो बहुत भारी टफ काम है। देखिए अब सारी साफ़ करती रहती हूँ ऐसे कर करके। अब चली जाऊँगी, क्योंकि आप, आपका आपका कमेंट्स आया था ना कि आप शाम को छत मतलब बंद करते हुए मुर्गियों को दिखाओ, तो शाम को वीडियो इस वीडियो में इसीलिए नहीं बनाती कि वो शाम के टाइम में सफाई करती हूँ ना, ना बंद करने के बाद सफाई करनी होती है, तो मैं थक जाती हूँ इतना काम करते करते, फिर वीडियो कैसे शूट करूँ। अब देखिए सारी छत मैंने साफ़ कर दी और सुबह तक ये सारी सूख जाएगी, तब हम मुर्गियाँ खोलेंगे और फिर मैं वीडियो शूट सुबह के टाइम, इसीलिए सुबह सुबह के टाइम वीडियो शूट करती हूँ ताकि मेरे लिए आसानी रहती है। देखिए अब सारी अंदर बंद और बाहर मैंने सारा साफ़ सुथरा कर दिया। ये है समस्या शाम की वीडियो शूट ना करने की।
अब देख कितनी मेहनत लगती है, बहुत मेहनत लगती है साफ़ करने में। सारा साफ़ सफाई करके अब मैं नीचे जाऊंगी। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Bye bye.